हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल COMPETITIVE FUNDA पर। तो दोस्तों आज मैं फिर से एक बार आप सभी के सामने हाजिर हूं अपने वीडियो सीरीज की एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो सीरीज में हम बात कर रहे हैं यूपीएसआई के कुछ प्रीवियस ईयर के पेपर्स के बारे में। दोस्तों आज का जो पेपर है वो तेरह दिसंबर दो हज़ार सत्रह की फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है। इसमें जो जीके का पार्ट था उसमें जो चालीस क्वेश्चन पूछे गए थे उनके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से आप देखेंगे कि जो चालीस क्वेश्चन पेपर में पूछे गए थे वो कौन-कौन से थे। दोस्तों इससे पहले मैंने बहुत सारी और वीडियोस प्रीवियस ईयर से संबंधित बनाई हुई हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल पर जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। उनका लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। दोस्तों आपको हमारे ये वीडियोस कैसे लग रहे हैं इनके लिए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर वीडियो आपको पसंद है तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाली हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। देखिए जो पार्ट है वो है basic law, constitution and general knowledge का। इसमें चालीस क्वेश्चन पूछे गए थे और इन चालीस क्वेश्चंस को हम एक एक करके देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था वो था एम एस स्वामीनाथन को के जनक के रूप में जाना जाता है। तो आपको बताना था इसमें किसके जनक के रूप में जाना जाता है। यह है भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है एम एस स्वामी स्वामीनाथन को। क्वेश्चन टू जो था वो था भारत के राष्ट्रपति को प्रणाली के अनुसार एक निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा चुना जाता है। तो यह है एकल हस्तांतरणीय मत के माध्यम से अनुपातिक प्रतिनिधित्व द्वारा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर रहा। फिर क्वेश्चन थर्ड था जिसमें पूछा गया था किस न्यायिक मामले में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि कोई भी सांसद, विधायक व विधान परिषद का सदस्य जो एक अपराध का दोषी पाया जाता है और जिसे न्यूनतम दो साल कारावास की सज़ा दी गई है वो तत्काल प्रभाव से सदन की सदस्यता खो देगा। तो ये था दोस्तों, वो था लिली थॉमस बनाम भारत सरकार। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर था। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया भारत के संविधान को उन्नीस सौ छियालीस के कैबिनेट मिशन योजना के तहत गठित एक संविधान सभा द्वारा तैयार किया गया था। इस संविधान की सभा में संविधान तैयार करने के लिए समितियां थीं। तो कितनी समितियां थीं? तो इसमें दोस्तों देखिए ये थी तेरह समितियां। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर था। क्वेश्चन फिफ्थ है, इसमें पूछा गया था निम्नलिखित नियुक्तियों में से कौन से भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है। तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा सदस्य की नियुक्ति नहीं की जाती है, जबकि अगर हम बात करें यूपीएससी के आयोग के अध्यक्ष की की जाती है, कैबिनेट सचिव की नियुक्ति की जाती है और राज्यों के जो है राज्यपाल है उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है।
अगला क्वेश्चन सिक्स्थ है, इसमें पूछा गया इंटरनेट को प्रौद्योगिकी आविष्कार है जिसमें रोजमर्रा की वस्तुओं को नेटवर्क से जोड़ा जाता है जिससे वे डेटा भेज सकें और प्राप्त कर सकें। तो ये ऑप्शन डी यानी वस्तु अंतर्जाल, internet of things, option D इसका करेक्ट आंसर था। ये एक ऐसी प्रौद्योगिकी का आविष्कार है जिसमें रोजमर्रा की जो बहुत सी वस्तुओं का नेटवर्क से जोड़ा जाता है और उनका डेटा भेज सकें और उसको प्राप्त कर सकें। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। इसमें पूछा गया था मंत्रियों की परिषद सामूहिक रूप से को जवाबदेह होती है, तो किसके लिए? जो मंत्री परिषद होती है दोस्तों वो होती है लोकसभा के प्रति जो है जवाबदेह होती है। अगला क्वेश्चन नंबर एट, भारत का अधिनियम जंग कौन सा अधिनियम जंगली जानवर पक्षियों पौधों के सुरक्षा प्रदान करता है? तो ये करता है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम। अगला क्वेश्चन नाइन देख लेते हैं। इसमें पूछा गया समग्र औद्योगिक नीति और देश में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्रवाह को सुविधाजनक बनाने और उनमें वृद्धि के लिए जिम्मेदार है। तो इसमें आपको ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन डी आप देख रहे होंगे औद्योगिक नीति और संवर्धन विभाग, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला है क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें पूछा गया किस साल में भारतीय इंपीरियल पुलिस को भारतीय पुलिस सेवा I P S के द्वारा बदल दिया गया? तो पहले जो नाम था I P S का वो था भारतीय इंपीरियल पुलिस और इसको बदल के I P S यानी भारतीय पुलिस सेवा कर दिया गया था। ये किया गया उन्नीस सौ अड़तालीस में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह आप देख रहे हैं, इसमें पूछा गया चाय में कौन सी मनोप्रभावी दवा पाई जाती है? तो चाय के अंदर जो पाई जाती है वो दोस्तों पाई जाती है कैफीन, ऑप्शन डी कैफीन। इसके बाद ये यातायात प्रतीक हैं दोस्तों, और ये हर एक सेट में एक क्वेश्चन जरूर था यातायात प्रतीक से संबंधित, तो इसको आप देखिएगा और आपको बताना है कि ये प्रतीक किससे संबंधित है। तो इसमें आप बता सकते हैं कि पैदल यात्री वर्जित हैं, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसमें पूछा गया एक विशिष्ट वर्ग कमांडो बल है जो आतंकवाद को मुकाबला करने वाली एक विशेष इकाई है जिसे मुंबई महानगरीय क्षेत्र की रक्षा करने के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एन एस जी की तर्ज पर महाराष्ट्र सरकार द्वारा गठित किया गया। तो ये है फोर्स वन, ऑप्शन डी। एक तरह एन एस जी के तर्ज पर जो है महाराष्ट्र सरकार ने इसका गठन किया है और ये है जो विभिन्न महानगरीय क्षेत्र की रक्षा करने के लिए इसको लगाया जाता है। अगला है फोर्टीन क्वेश्चन, इसमें पूछा गया भारत के संविधान में उल्लेख किए किए अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा नागरिक का एक मौलिक कर्तव्य है? तो आपको बताना है कौन सा मौलिक कर्तव्य है। तो इसमें जो हम फोर्थ ऑप्शन देख रहे हैं इसमें पूछा गया है हमारी मिश्रित संस्कृति के समृद्ध विरासत को महत्व देने और संरक्षित करने का कर्तव्य, ये हमारा मौलिक कर्तव्य है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, एक निजी कंपनी द्वारा सिंगूर में एक ऑटोमोबाइल संयंत्र को स्थापना के लिए पश्चिम बंगाल की सरकार द्वारा किए जा रहे भूमि अधिग्रहण का विरोध करने के लिए श्रीमती ममता बनर्जी द्वारा शुरू किए गए आंदोलन का नाम क्या है? तो ये आंदोलन का नाम है वो है खेत बचाओ, ऑप्शन ए। अगला सिक्सटीन क्वेश्चन देख लेते हैं, वित्त वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह के लिए भारत में आयकर अधिनियम की धारा अस्सी सी के तहत कटौती के लिए सीमा क्या है? तो इसके लिए जो सीमा है ऑप्शन डी यानी वन पॉइंट फाइव लाख रुपए। अगला क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात करें तो इसमें है स्वतंत्र भारत में स्थानीय सरकार गांव और जिला स्तर की सरकार को वर्ष डैश तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से पंचायत राज प्रणाली के तहत औपचारिक रूप दिया जाता है गया था। तो ऑप्शन डी यानी उन्नीस सौ बानवे में। अगला क्वेश्चन नंबर अठारह की बात करें, भारत सरकार द्वारा समर्थित एक बचत खाता योजना है जो बालिकाओं के माता पिता के लिए लक्षित है, यह है सुकन्या समृद्धि योजना, ऑप्शन ए। उन्नीसवां क्वेश्चन देख लेते हैं, सी I D dash की शाखा दंगे, जालसाजी और नकली चीज़ें बनाने जैसे गंभीर अपराधों की जांच करती है। तो ये क्या है? ये है अपराध शाखा, यानी ऑप्शन डी के दंगे और जो आ, नो नकली चीज़ें बनाती हैं उनके जैसे गंभीर अपराध होते हैं उन सब की जांच कौन करती है? सी I D करती है। अगला बीसवां क्वेश्चन देख लेते हैं, किम्बरली सोने की खदानें कौन से महाद्वीप में स्थित हैं? तो ऑप्शन बी यानी अफ्रीका के अंदर स्थित हैं। अगला है मार्टिन क्रो, जिसका वर्ष दो हज़ार सोलह में निधन हो गया, किस खेल का प्रतिष्ठित खिलाड़ी था? तो ये था क्रिकेट के प्रतिष्ठित खिलाड़ी थे मार्टिन क्रो। अगला बाईसवां क्वेश्चन देख लेते हैं, पंचायती राज व्यवस्था की तीन स्तरीय संरचना है, निम्नलिखित में से कौन सी तीन स्तरीय प्रणाली के निम्नलिखित निम्नवत स्तर पर है? सबसे छोटा स्तर कौन सा है? वो है ग्राम पंचायत। तीन स्तरीय है जिनमें सबसे छोटी है ग्राम पंचायत। अगला है तेईसवां क्वेश्चन, इसमें पूछा गया वर्ष दो हज़ार सत्रह में बनी भारतीय महिला संस्था की पहली अध्यक्ष कौन है? तो जो उन्नीस सौ सत्रह में भारतीय महिला संस्था की पहली अध्यक्ष थी वो थी एनी बेसेंट, ऑप्शन सी। अगला चौबीसवां क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार आर टी आई जो है अधिनियम के अनुसार यदि मांगी गई जानकारी एक व्यक्ति के जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित है तो जन सूचना अधिकारी को डैश के भीतर अनिवार्य रूप से आर टी आई को जवाब देना जरूरी है। तो ये कितने दिन के अंदर, अगर किसी के जन्म किसी सॉरी किसी व्यक्ति के जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित जानकारी है और उसको अगर आर टी आई के तहत आपने मांगा है तो उसको दो दिन के भीतर जो जन सूचना अधिकारी है वो आपको उपलब्ध कराएगा। ये उसकी जो है जवाब जो है उसका जिम्मेदारी होती है। अगला है पच्चीसवां क्वेश्चन, इसमें पूछा गया भारत सरकार द्वारा शुरू की गई गंगा नदी को साफ करने की परियोजना कौन सी है? तो गंगा नदी को जो साफ करने की परियोजना है वो नमामि गंगे है, ऑप्शन सी। अगला छब्बीसवां क्वेश्चन है, के मौलिक अधिकार के प्रतिबंध के तहत सरकार द्वारा स्थितियों में हथियारों के बिना हो रही शांतिपूर्ण सभा को सीमित कर सकती है। उदाहरण के लिए मामला अगर सार्वजनिक व्यवस्था के हित में हो तो यह है हमारे डैश स्वतंत्रता के सॉरी स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार के प्रतिबंध के तहत, यानी उसको अगर जो है हम बात करें कोई कहीं पर भी शांतिपूर्ण सभा हो रही है और उसको जो है बैन कर सकती है, प्रतिबंधित कर सकती है, कौन सा स्वतंत्रता के अधिकार मौलिक अधिकार को जो है प्रतिबंधित कर सकती है। अगला है सरकार महिलाओं और बच्चे के लिए जो आर्थिक और सामाजिक रूप से पिछड़े हैं उन नागरिकों के समूह के लिए विशेष प्रावधान बना सकती है। ये भारत में निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार के खिलाफ है? ये है समानता के अधिकार। ठीक है, तो ये समानता के अधिकार के खिलाफ है कि जो सरकार है वो महिलाओं और बच्चों के आर्थिक और सामाजिक रूप से पिछड़े होने और उन नागरिकों के समूह के विशेष के प्रावधान बना सकती है उनके लिए। अगला है अट्ठाईसवां क्वेश्चन, बॉन्ड की परिभाषा बतानी है। तो बॉन्ड जो है वो एक निश्चित अवधि द्वारा भविष्य में वित्तीय लाभ के वादे से संबंधित दाता दस्तावेज होता है। अगर हम उनतीसवीं क्वेश्चन की बात करें तो इसमें पूछा गया कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, तो कैड जो सॉफ्टवेयर है वो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अगला है थर्टी क्वेश्चन, इसमें पूछा गया किसी प्रमुख किस प्रमुख देश की पूंजी भारतीय पूंजी बाजार चलनिधि को चलाने वाली है, तो यह है संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन बी। भारत के संघीय ढांचे के अनुसार खानाबदोशी, खानाबदोश और प्रवासी जनजातियों के अधिकार क्षेत्र को में सूचीबद्ध किया गया है। यह है समवर्ती सूची के अंतर्गत इनको जो है सूचीबद्ध किया गया है। बत्तीसवां क्वेश्चन है, उस उस मध्यस्थता को जो निवेशकों में तुलनात्मक रूप से कम विनिमय किए जाने जा सकने वाले प्रत्यक्ष ग्राहक स्वीकार करते हुए बचतकर्ताओं को ऐसे अप्रत्यक्ष वित्तीय दावे जारी करने से संबंधित है जो तुरंत विनिमय किए जा सकते हैं को कहा जाता है चलनिधि मध्यस्थता, ऑप्शन सी। अगला है दोस्तों को भारत की मुस्लिम समुदाय को नवीनतम सामाजिक, आर्थिक एवं शैक्षणिक स्थिति पर एक रिपोर्ट तैयार करने के लिए भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा दो हज़ार पाँच में अधिकृत किया गया। ये किया गया सचर समिति को। अगला है वे कौन सी पहली मुगल इमारत है जो शुद्ध संगमरमर से बनी है, तो यह है शेख सलीम चिश्ती की दरगाह। अगला पैंतीसवां क्वेश्चन है, ब्लीचिंग पाउडर बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस को शुष्क चूने से गुजारा जाता है? यह है ऑप्शन सी क्लोरीन से। अगला छत्तीसवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में निम्नलिखित में से किस दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन देश के साथ आतंकवाद विरोधी प्रयासों से सहयोग के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शन बी बांग्लादेश से। अगला सैंतीसवां क्वेश्चन, भारतीय दंड संहिता की समुद्र में क्षेत्राधिकार देश तक फैला है, तो कहाँ तक फैला है? बाहर समुद्री मील तक। अगला अड़तीसवां क्वेश्चन की बात करें, गारो जो पहाड़ियाँ हैं कहाँ स्थित हैं? ये मेघालय के अंदर स्थित हैं।
अगला थर्टी नाइन क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया निम्नलिखित में से भारत में जनहित याचिका के बारे में सही नहीं है। तो जनहित याचिका के अगर बारे में हम ये पॉइंट पढ़ें तो इसमें आप ये देख रहे होंगे, इसमें अगर हम बी की बात करें तो ए सी मेहता बनाम भारत सरकार एक जनहित याचिका मामला था जिसे गंगा जल प्रदूषण के मुद्दे का समाधान करने की मांग है, ये सही है। और अगर हम बात करें हुसैन आरा खातून बनाम बिहार राज्य एक जनहित याचिका मामला था जिसे जेलों की अमानवीय परिस्थितियों पर ध्यान केंद्रित किए इस मामले में परिणाम स्वरूप सुनवाई के तहत चालीस हज़ार से अधिक कैदियों को रिहा किया गया था, ये भी सही है। और अगर हम बात करें लोकतंत्र के नागरिक बनाम असम राज्य एक जनहित याचिका मामला था जिसके जीवन के अधिकार के तहत त्वरित न्याय की अधिकार एक मौलिक अधिकार के रूप में गारंटी करने की मांग करता है, तो ये जनहित याचिका नहीं थी, तो सॉरी ये हमारा जो है जनहित याचिका के बारे में नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला ये लास्ट क्वेश्चन है इस प्रश्न पत्र का, और इसमें पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सा समवर्ती सूची का एक हिस्सा नहीं है। तो अगर हम बात करें तो ये जो शस्त्र, अग्नेयास्त्र और गोला बारूद और विस्फोटक हैं, ये समवर्ती सूची का हिस्सा नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपने जो पिछले पेपर में पूछे गए चालीस क्वेश्चंस को देखा। दोस्तों सारे जो चालीस क्वेश्चंस थे आपने देखा कि किस तरह के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे जाते हैं, और इन क्वेश्चंस को आपने खुद से भी कोशिश किया होगा करने का कि आप कितने क्वेश्चंस अटेंड कर पा रहे हैं, क्योंकि अगर मैं आपको लास्ट टाइम के एग्ज़ाम की बताऊं तो उसमें आपको फिफ्टी परसेंट जो है क्वालिफाई करना था, यानी चालीस में से बीस क्वेश्चन आपको हर हाल में मतलब सही करने थे, तब आप आप अपने आप को जो है क्लियर मान सकते थे, क्योंकि आपको ओवरऑल तो जो मेरिट बननी थी उसके बाद आपको सेक्शनल भी आपको पचास परसेंट नंबर लाने थे। तो यहाँ पर आप ये ज़रूर देखिएगा इस वीडियो के में कि आप क्या बीस क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, क्योंकि ये अपने आप में बहुत बड़ा टास्क था। और वैसे कुछ नहीं, लेकिन इस एग्ज़ाम में मेन ये था कि एक सौ साठ क्वेश्चन थे जो कि दो घंटे के अंदर आपको करने थे, और दो घंटे में एक सौ साठ क्वेश्चन इतना मतलब टाइम होता है, फिर उसमें मैथ, रीजनिंग ये सारी चीज़ें थी, तो जिसमें आपको बहुत कम समय में जल्दी जल्दी सारी चीज़ें करनी थी। जैसे कि आप इस जीके के पोर्शन में देख रहे होंगे जो क्वेश्चंस थे वो लेंदी थे, इनको पढ़ने में अच्छा टाइम लग जाता है। तो बस आपको इसी आधार पे प्रैक्टिस करनी है कि आगे भी जब एग्ज़ाम में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएँ तो आप इनको कैसे कम से कम समय में और सटीक आंसर के साथ कर सकते हैं। तो आपको इसी चीज़ की प्रैक्टिस करनी है जिससे कि जो है आप एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर पाएँ और आप भविष्य में दरोगा बन पाएँ। तो दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, हमारे वीडियो को लाइक करिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा है और आप किस टाइप का वीडियो हमसे चाहते हैं वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आने वाली हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तब तक के लिए दोस्तों thank you, जय हिंद।